सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल मेरे साथ को और जुरे रहे हमसे हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हलो एवरीबन वेल्कम बैक तो माई चैनल मेरे साथ फ्रेंड्स आज मैं बनाने वाली हूँ मसाला चिकन करी जिसके लिए मैंने लिया है 800 ग्राम चिकन चार मीडियम साइज प्याज चॉप किया हुआ दो मीडियम साइज टमाटर ग्राइड किये हुए तीन टेबल स्पूम मस्टर्ड ओईल आधी कटोरी लैसन अत्रक का पेस्ट एक चम्मच लाज मिच पाउडर एक चम्मच चिकन मसाला पाउडर एक चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच धनिया पाउडर सूखे मसालों में मैंने लिया है एक लाल मिच दो तेज पत्ते एक दाल चीनी का टुकरा दो बढ़ी लाइची और थोरा सा जीरा दो हरी मिर्ची लिया है मैंने और नमक टेस्ट के एक ओड़ी सबसे पहले हम चिकन को मैरिमेट करेंगे जिसके लिए मैं चिकन में डालूंगी थोरा सा हल्दी पाउडर थोरा सा नमक और एक चमच जिंजर गार्लिक का पेस्ट अब हम इसे अच्छा से मिक्स कर लेंगे इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसे ढख करके फ्रिज में 15 मिनट के लिए रख देंगे अब हम ग्यास को अनकरेंगे और प्यास को फ्राइ करेंगे चुकर गड़ा है अब मैं इसमें और डालोंगी सुखे मसाले मसाले चटक ने लगे हैं अब मैं इसमें डालूगी लैसन अद्रक का पेस्ट लैसन अद्रक का पेस्ट डालने के बाद मैं इसमें डालूगी कटे हुए प्यास को प्यास को अच्छापन चलाएगा और ग्रेवी की टेस्ट बहुत ही अच्छी राईगे प्यास को अमरेक एक से दो मिनुट में चलाते रहेंगे नहीं तो जलनी का ज्यादा चांस रहता है यह अर्मॉस्ट हमारा प्यास हो चुका है अब मैं इसमें चिकन दालूंगी चिकन को अच्छे से प्यास के साथ मिक्स कर लेंगे चिकन को अच्छे से फ्राइब करेंगे दो मिनुट के लिए चिकन को अच्छे से फ्राइब करेंगे अब मैं इसमें नमक दालूंगी अब मैं देख सकते हैं साइड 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 से और निकल रहा है इसका मतलब है हमारा चिकन अच्छे से फ्राइब हो चुका है अब मैं इसमें डालेंगे ग्राइम किया हुआ टामाटर आफेट अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मिनुटी से चलाते हुए फ्राइ कर लेंगे इसके बाद अब इसमें अपने सारे मसाले टाल देंगे मिर्ची पाउडर चिकन मसाला पाउडर हल्दी पाउडर धनिया पाउडर सारे मसालों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को अच्छे से मिला लेने के बाद अब हम इसे पांच से साथ मिनुट तक फ्राइ करेंगे फ्राइ करते टैम हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और कूकर के लिट को हम कूकर के उपर से रख देंगे और बीच बीच में लिट को हटा के हम इसे एक बार चला लेंगे पांच मिनट हो चुके हैं अब हम लिट को हटा के चिकन को एक बार चला देंगे यह पूरी तरह से फ्राइब हो चुका है मसालों से जब तेल निकलने लगे साइड साइड में तो इसका मतलब है मसाले अच्छे से फ्राइब हो चुके हैं अब देख सकते हैं मसाला अच्छे से बुनके तयार हो चुका है अब मैं डालोंगे इसमें 2 हरी मिर्ची और थोड़ा सा पानी ग्रेवी के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी राले के बाद मैं इसमें लेट लगा दूंगी और एक सीटी आने तक पकाऊंगे कुका थंडा होने देते हैं थंडा होने के बाद हम खोल के दो किए मसाला चिकन करी बनके तियार है मैं आपको चिकन एक बॉल में निकाल के लिखाती हूं गर्मा गर्म मसाला चिकन करी बनके तयार है आप चिकन करी को चाबल रोटी या फिर किसी भी तरह के पराथे के साथ एंज्जॉय कर सकते हैं यह थी आज की मेरी स्पेसल रेसिपी अगर आपको यह पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें जाद स्याद शेयर करें और मेरे चैनल को सब्स्क्राइब जरू करें करें